हुआ है कि है अज़ों नमस्कार इकजिस्ट एकड़ी में आप सभी कहाथ दिप्सवागत है छिलिए आज हम लोग हिंदी का टाप हंड़ कोस्टन लेकर आए हैं और वह कोस्टन जो इकजांप पोईंड दू से बहुत इंपोर्टन्ट है चलिए तो सुरुआत करते हैं कॉस् क्या कहता है बच्चों ने खेल खेला बच्चों ने खेल खेला तो कॉस्टन पूच रहा है निम लिखी प्रस्टन में चार बिकल्पों में से उस बिकल्प का चैन करें जो निर्देशानुसार काल परिवतन वाला सही बिकल्प है देखे कह रहा है कि बच्चों ने खेल खे चुके भविस्यत काल में करना है इसको भविस्यत काल में करना है क्या बच्चे खेल खेल रहे हैं या बच्चे खेल खेलं पर DBS तो यह कुशन जो कहता है तो बच्चों ने खेल खेला इसका मतलब भाविस सकाल में इसका हो जाएगा बच्चे खेल खेले गे समद में आई बात क्वेशन नमर दूसरा कहता है निम लिखित प्रस्ट में चार बिकल्प दिये गए हैं इनमें से उस बिकल्प का चैन करें जो सही इस त्रिलिंग है देखिए क्या राजप पूत का इस राजपूत का क्या हो जाएगा राजपूता नहीं हो जाएगा अगला कुस्चन क्या कह रहा है सब्द का सही इस्तिलिंग बताइए तपस्वी सब्द का सही इस्तिलिंग बताइए क्या हो जाएगा तपस्वी नहीं इसका हो जाएगा तपस्वी नहीं इसका हो बचन क्या होगा तलवारों होगा या तलवार होगा या तलवारे होंगी तलवारे देखें यहां पे आपका ए तलवार नहीं होगा ए आपका नहीं होगा ए भी नहीं होगा ए भी गलत लिखा होगा ए आपका पहला सही लिखा होगा ए आपका क्या होगा पहला सही लिखा है इ इसका मतलब यह हस और दीर की दूने की इसके भागें कुस्चा नम्बर छे इन में से कौन सा उस्मी बेंजन है उस्मी का बेंजन का मतलब होगा साखा साहा यह आपका answer हो जाएगा Question number 7, पैरा दी गई जोड़ियों में कौन सी जोड़ी सही संग्या वा उससे बनने वाले भी सेसर सद्रकी है देखे, प्रेम प्यार ए गलत है, सुख दुख ए भी गलत है, सुनर सुना ए भी गलत है, या आपका हो जाएगा पच्छ और पाच्छे की final answer हो जाएगा Question number 7, Question number 8 क्या कहता है, सर्व नाम वाले वाक्यों में लिंग का पता किस से चलता है, क्या क्रिया से चलता है, क्या कर्म से चलता है, या कर्ता से चलता है, या वच्चन से चलता है, तो इसका final answer क्या हो जाएगा, क्रिया हो जाएगा यह आपका हो जाएगा भारतेंदू अरिश्चन अगला कुस्टन क्या करा है नीचे दी गई रचनाई किस कभी की हैं कला और बुड़ा चांद और पडलो चितंबरा इसी तरीके से आपका हो जाएगा क्या उत्तरा यह सबी चीजी किसकी हो जाएगा आपका सुमित्ता नंदन पंत का यह क्या हो जाएगा सुमित्ता नंदन पंत का बते समन में आई क्यों सर्वेसर दयाल सकसेना को किस रचना के लिए साहित अकादमी पुरसकार दिया गया था किस पर दिया गया था क्या खूंटी ओपर टंगे लोग इसका फाइनल अंसर हो जाएगा कूर्ट्रू पर तो यह लोग इसके बाद कुस्टन नंबर 13 कुस्टन नंबर 13 कहता है कि अलंकार बताना है अलंकार किसमें बताना काली घटा का घमंड घटा देखिए यहाँ पर घटा दो बार आया है और दोनों के अर्थालग है इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा यह मक्कल अंकार अगला कुस्टन का रहा है निम लिखिद परसमें चार बिगल्प को में से उस बिगल्प का चैन करें जो रेखांकित सब्द के मतलब एक कह रहा है मतलब कहने का है यह जो असुद्ध वाक के लिखा है इसका सबसे सुधु दूरूब भी अगल्प का हो जाएगा अगला कॉस्टन कह रहा है चंद में प्रयूक्ट अक्षार को क्या कहा जाता है जो चंद में प्रयूक्ट अक्षार को क्या कहा जाता है जो चंद में प्रयूक्ट अक्षार होते हैं क्या बिंजन कहे जाते हैं क्या चरण और क्या मात्रा क्या वर्ड तो चंद में जो प्रयूक्ट अक्षार होते हैं उन उसके बाद कहिरा है question number 18 Rasaoka Raja, Rasaoka Raja किसको माना जाता है, या होजाएगा सिंहादस निम्लिफित में से चार बीगल्पों में से उस बीगल्प का चैन करें जो नीदेशा नूसार, वाक کے परिव्टन वाला सही बीगल्प है देखे आप इस किताब को पढ़ें देखे कर्म हो अचे मतलब क्या है कि इसको परिवत्तन करना है तो क्या इस किताब को आपके द्वारा पढ़ा गया हो सकता है क्या आपने यह नहीं होगा यह किताब आपके द्वारा पढ़ी यह भी नहीं होगा आपने यह किताब पढ़ी इसका final answer हो जाएगा, इस किताब को आपके द्वारा पढ़ा गया, बाते समझ में आई, इसके बाद कहे रहा है, किसी के द्वारा कहे गए वचन को जियों कात्यों लिखने के लिए, किस चिन्न का प्रियोकत नहीं, क्या योजक का नहीं, उद्धरण का हो सकता है, अल्प विर सिखर का मतलब क्या होता है, देंकि चंद सिखर में हो जाएगा, यह चंद सिखर है, इसमें हो जाएगा आपका कर्मधारे समास, इसमें क्या हो जाएगा, कर्मधारे समास, ठीक, एक कर्मधारे समास होगा, कुस्टन पूछ रहा है कि इसका समास विग्रा क्या होगा, चंद है सिखर पर जिसके चंद हैं जिसका नाम चंद के जैसा है जो चंद के समान है जो इसका अंसर हो जाएगा चंद है सिखर पर जिसके ठीक इसकी बाद कुस्टन नमर बाइस क्या कहता है निमलखित में से चार बिकल्प दिये गए हैं, जिन में से एक सब्द दिये गए अनेकाती सब्द का एक अर्थ है, क्या जलज, जलज का क्या होगा, जहाज, या मचली, या चतुर, या हाथी, इसका क्या हो जाएगा, मचली हो जाएगा, जलब क्या है, निम लिखित में से जो चार बिकल्प द ये गहें हैं और इसमें आपको बताना है कि पूर्वकाले क्रिया का प्रिवत्तन देखिए दिखाई देगा कर या करके कर के दिखाए देगा मतलब कोई भी काम एक बार आप आप कर ले रच्छा किजिए है प्रभू और एक क्या होगा आप सम्मूर्धन बताता है इसलिए यहां पर सम्मूर्धन कर रखोगा निम लिखित में से चार विकल्प दिये गए हैं जिन में से उस विकल्प का चैन करें जो सब्द का सबसे अच्छा विकल्प है देखिए पतन का मतलब क इसी तरीके से अगला कुस्टन है चार विकल्पों में उस विकल्प का चायन करें जो दिये गए सब्ध को सही समानतवाला है दookie नास का मतलब क्या होता है एक तरिके से तवाहिर होती है ठीक कुस्टन नमबर ठीके MR हो जाएगा बिए अंसर अगला कुस्छन है चार बिकलप में से बना है जो प्त्य से नहीं बना है चार चन्दनी खरिक श्र्टाइस एया है तो उल्लास होजाएगा अच्छा सिह कि अपकी कौन सिह संदी आपकी बेंजन संदी अगला कोश्टन चार भी कल्पों में से दिये गए सदिके विप्रेंटे की सायोक है सायोक का भिलों क्या होगा इस का इसका अन्सार हो जाएगा अगला question जिसका जन्म अंडे से हुआ है को ब्रक्त करने वाला एक सद पच्छी अंडाड नहीं अंड़ इसका अंड़ जो जाएगा निम लिखित में से अम्रित का अनेक आथक सद नहीं है अम्रित का अनेक आथक सद नहीं है क्या सोंड नहीं है पारा नहीं है दूद नहीं है मूती इसका अंसर हो जाएगा चलिए अगला question अम्रित लालनागर के उपन्यास मानस का हंस की कथा वस्तु है बुंदेल खंड का सांस्कितिक जीवन अलसोर्मुक बुद्ध कालिन भारत लोरीक चंदा की लोकता तुलसी दास का मानसिक विकास की आपका डियांसर हो जाएगा गंगा मया उपन्यास के लेखा कौन है नागार जोन भैरो परसाद गुद्ध राही मासुम रजा अब्दल बिसमिल्ला इसे हो जाएगे भैरो परसाद गुद्ध अगला question कहरा निम लिखी तो वाक्य में आए खाली अस्थान के लिए सही सब्द चुनिए आज कलके नोजवानों ने गुजरुगों की डाट डाट खराब कर रखी है इसके बाद चैन की बंसी बजाना महारे का अर्थ है चैन की बंसी बजाना महारे का अर्थ है सुखसे रहना धेरे धेरे काम करना प्रतिक्षा करना बात पर अड़े रहना है चैन की बंसी मतलब बेखी चैन की बंसी कौन बजाता है चो सुखसे रहता है कोस्चन नमर 49 लोग भूल गए है कविता संग्रा का साहित आकाद में पुरसकार पाने वाले का रग वीर साय है कोस्चन नमर 40 कहेता उसी समय का को ब्यक्त करने वाला काउंसा सद्रसाई उसी समय का मतलब ततकालिन उसी समय का मतलब क्या हो जाएगा ततकालिन हो जाएगा इसके बाद अगला किद पित्ते किद पित्ते में सयोग से बनने वाली क्रिया को कहते हैं क्या साकर्मक नहीं एक किद पित्ते से जो बनेगा उसे किद पित्ते कहते हैं ठीक, श्री किस्न के सुन वचन अर्जुन कोद से जनले लगे, सब सोक अपना भूल कर करतल यूवल मलने लगे, संसार देखे, अब हमारे सत रण में नित पड़े, कते हुए या घुंसडा वो हो गए, उठ कर खड़े, पैस्तुत पंक्तियों में कौन सा रस है, देखे ए यहां पर हो जाएगा, उसका नाम से आम है, यहां पर हो जाएगा, उसका नाम से आम है, इसका नाम से आम है, इसका नाम से आम है, यहां पर हो जाएगा, उसका नाम से आम है, यहां पर हो जाएगा, उसका नाम से आम है, तो यहां पर हो जाएगा, उसका नाम से आम है, यहा उसका नाम स्याम है चाबुक निबंद संगरह के रचनाकार है सूरिकांत तिपाठी निराला जी सूरिकांत तिपाठी निराला अगला कुस्टन कह रहा है चियानिस चैलिस कोश्टन कह रहा है वहोर, विहीन, निसान, निमलिखित में से किसके परियावाची हैं, दिन के, साम के, संध्या के, प्रभाद के यह हो जाएगा प्रभाद तुलसी सब्द का, तुलसी कृत सब्द का समाज बिग्रा, तुलसी द्वारा कृत निमलिखित में से कौनसा वक्यांस के लिए एक सब्द सही जोड़ी नहीं है देकि जो बहुत बोलता है वाच्चाल सही है जो कुछ नहीं जानता आग, जो मापा नहीं जा सका जो अनुकरण करने योग है यह गलत है आपका, यह अनुकरणडी नहीं हो यहाँ पर भी सोसनी नहीं होगा, अनुकरणडी होगा यहाँ पर अनुकरणडी होगा कृस्चान में जो उन्चास, जो भेदा नाजासा के अभेद एक अभेद हो जाएगा इसी तरीके से व्याल, उरग, पन्नग, निमलिखित में से किसके परियाव अच्छी है, भाई सांप के सर्ब, आई, भुजंग, नाब, उरग, पन्नग, ज्याल ठीक, अगला कुस्चन है, क्या वन्य, यहाँ से यहाँ पढ़ा नहीं जाता यहाँ पढ़ा नहीं जाता, वाक्त में कौनसा वाच्छ है अगला कुस्चन कह रहा है, साहित अकादमी, कौनसा उपन्यासकार, साहित अकादमी पुरसकार से सम्मानित नहीं यहाँ मननू भंदारी, ठीक, निमली खित में से कौनसा विकर्प, सब्द, और उनके अनेका अथक सब्दों की सही जोड़ी नहीं है देखिए अंग का मतलब हाँ, चिन भाग्य होता है, कोट का मतलब क्या होता है, किला एक प्रकार का वस्त, बली का मतलब उपहाद और कर, सर का मतलब इस सर दे तलाब, एड़्टी आपका अंसर होगा सर का मतलब यह नहीं होता, सर का मतलब होता है सीर, चोटी, पराजित, इस सर का मतलब होता है, सीर, चोटी और पराजित, इस सर का अप्शन क्या होगा गलत होगा, अगला कुश्चन कह रहा है, असत्य कथन की पहचान कीजिए, बिंजन जो वर्गों के तीसरे, चोथे, पांच भोस होते हैं, यह आपका अंसर क्या होगा, गलत होगा, अगला कोस्टन करा है, निम लिखीत मेज से सही वाक्य की भैचान कीजिए, सही वाक्य का मतलब है, सिरी किसने के अनेक नाम है, सिरी किसने को अनेक नाम है, यह आपका हो जाएगा, सिरी किसने के अनेक नाम है, इसका अ और पांचोवर्ग नासिक मतलब जो नाक और मुख दोनों से बोला जाता है इन्हें नासिक भी कहा जाता है या पांसन ना हो जाएगा राजेस जोसी को साहित अकादमी पुरसकार किस रचना पर प्राप्त हुआ था यह हो जाएगा दो पंक्तियों के बीच में क्या हो इसके बाद कह रहा है कुर्स्टा नम्बर साथ नेम लिखित में से सही वाकिकी पहचान केजिए नेम लिखित में से सही वाकिकी पहचान केजिए वे धीमी स्वर बोला वह धीमे स्वर में बोले वह धीमे स्वर में बोले इसका फाइनल आंसा सीर हो जाएगा वह धीमे स्व बताइए, कुश्चन नमबर बासर कह रहा है, साब सचुनर की गती होना मुहावरे का सही अर्थ होगा, तो इसका हो जाएगा असमंजस में पढ़ना, निमली खीत में से कौन सा बिकलत सही सुमेलित नहीं है, लेकि अनुपरास जो होता है, अनुपरास सबान बिंजनु की कुश्चन आपका क्या है, अगला कुश्चन कह रहा है, भाव बिलास और रस बिलास कृति के लेखा कौन है, भूसण जी है, मतिराम, पदमाकर और देव, इसका अंसर हो जाएगा, देव, निमली खीत भासाओं के कालकर्म के अनुसार कौन सा सही होगा, तो सबसे पहले संस अगला कुश्चन आपका क्या है, हिंदी भासा की उत्पत्ती हुई है, अगला कुश्चन है, अप भासा को काल इनमें से क्या है, अप भासा काल पांसो से एक हजार, रिग बेद में किस भासा का प्रयोग हुआ है, चलिए कुश्चन बताईए, रिग बेद में किस भासा का प्रयोग हुआ है तो आप नहां रखेंगे इसका मतलब वैदिक संस्कीती का अगला कुस्टन है इनमें कौन सा नाम अप्रण्स के लिए प्रयोग तो नहीं होता अवहत अवहत देज भासा और डिंगल लेकिन सबको तो आप अप्रण्स में प्रयोग करते हैं लेकिन यह डिं चुन गएता है हिंदी भासा का प्रारण कबसे माना जाता है पंदासो पांसो अठारासो एक हजात इसका अंसर हो जाएगा एक हजात इसके बाद अब भांचिक के भेद नागर उपनागर वह अब राचर किसके दोरा दिये गए हैं क्या हैं चंजी दोरा बिद्यापति पूछा है इसका मतलब इसका अंसर क्या हो जाएगा जिनके उचारण में दीर स्वर से भी अधिक का समय लगे इसका मतलब है हस्तु सर, हस्तु सर की बात करेंगे तो कम एक मात्रा का समय, दो मात्रा का समय दीर ही और दो से जादा का लग रहा है अथाद दीर की से जादा, इसका मतलब प्लूतु सर इसका प्लूतु सर हो जाएगा, निमली खिर्मे से कौन सा सब्द इस्त्रीलिंग है कौन सा सब्द आपका इस्त्रीलिंग है चियत तर क्या उपहार है, रंत है, मस्तक है, रचना है यह रचना आपके क्या है इस्त्रीलिंग क्योंगी रचना की जाती है निमली खिर्मे से कौन सा सब्द पुलिंग है, बनावट है, चिलाहट है बचपन है और सिलाई है बताइए तो इसका जो पुल्लिंग हो जाएगा यह हो जाएगा बचपन ठीक प्रस नुआ चब नहीं हो गा ने आगए आप का हो जाएगा आप नहीं होगा इले निजुआ चब सबनाम में आएंगे ठीक यह पको कौन there निम्रीखीत में से कौन सा गौड़वाचक विसेसर नहीं है तिकाउ। गुजराती यह दोनों है आपका गौड़वाचक विसेसर परट分享 कर दोनों है कुछ यह ले ना खुछ तरण कर दोन से लेगा ना इस कुछ तो लेने जाएगा बजार गए है क्या लेना इसके मतलब कुछ तो लेगा न इसी तरीके से आपको क्यों जाएगा क्या हमसा लेना हो जाएगा नेम लिखी सब्द में कौन सा योगरूर सब्द है देखिए योगरूर सब्द का मतलब होता है जो बहुडी समास के एक्ज सही है अलग-अलग है आम का देखिया आम का nasze रहता है ठीक सिल्ष कपड चरिख सब्द का प्रोक कहां होता है कि सब्दका प्रोक संधिया आदी में, अंत में, आंत में तो नहीं होगा, मद में भी नहीं होगा, ताल conviction होगा, ठीक, लग हूर्मी की बात करेंगे, तो यूपको संधी बहुत अच्छी तरिके से पढ़ाएते, लग अधन उर्मी हो जाएगा, आज कल सब्द में कौन सा समास है यहाँ पर क्या हो जाएगा आज कल में दोंद समास हो जाएगा क्योंकि आप इसको लिखेंगे ऐसे आज और कल आज कल में क्या हो जाएगा दोंद समास हो जाएगा चतुर भुष सब्द में कौन सा समास हो जाएगा यहां पर बहुब जी समास हो जाएगा निम लिखित में से कौन सा रच्मी का परियाव अची कौन सा नहीं है कमला, इंद्रा, महासोयता, पद्मा यह हो जाएगा चांदनी का परियाव अची सब्दे तमाल नहीं यह दमक नहीं होगा, कांती नहीं होगी यह हो जाएगा जोटसा दयालू सब्द का बिलोम क्या होगा दयालू सब्द का बिलोम क्या होता है तो दयालू का हो जाएगा क्या नेदा है यह अपका नेदा हो जाएगा उसर सब्द का बिलोम क्या हो जाएगा बंजर हो जाएगा पत्र सब्द का अथना यह पंखा होता है लेग भी होता, मिल्टी नहीं होती है, यह अंसर हो जाएगा, नेम लिखी सब्दों में से, कौन सा सब्द अनेकार्थी नहीं है, अनेकार्थी नहीं है, चलिए समझे, कुस्टन नमर 95, देखे, कहता है, कौन सा इसा सब्द जो अनेकार्थी नहीं है, देखे, क्या कनक कनक होत के लिए एक सब्द क्या होगा संकल्पा नहीं संकल्पित होगा अगला अगला कोश्चन का है सही अर्थ वाला सब्द यूग में नहीं है अनिल अनल एक गलत है अनिल आली मोर यह भी गलत है यह आदी यह भी गलत है यह आपका जलद जलज कम ए सही है ठीक एक कुश्चन नंब यह आपका हो जाएगा अवदी अवदी वाक्त में जहां अद्वी राम की अपे छक कम रुखना पड़ता है वहाँ पे क्या होता है प्रयोग्ट क्या होता है पूरी विराम होता है अद्वी राम होता है अद्वी राम होता है और यह सब ही होते हैं इसका अंसर हो रहेगा अर्डविनाम सबने भी आई बात ये पूरी क्लास आपकी क्यों ही कंप्लेट वे